हेलो दोस्तों आपका स्वागत है हमारे चैनल ट्रिक्स अट्टा में अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए आपको बताने वाला हूँ भारत की अस्तल सिमा पर पडोसी देश कौन कौन से है और जो पडोसी देश है उनसे भारत की दूरी कितनी है दूरी कि मलेशन नैपाल हो गया बंगला देश हो गया भूटान हो गया यह भारत से कितना दूरी डिस्टेंस आज आपको में बताने वा बच्पन में новые किया बच्पन में कोई punya करता है वाइ बहुत लोग करते हैं हम ने सुना है कि जैना स्टिकू कर लिया था तो यह में हो सकता है जब हो मुझा Um कर लिया हो ही अभी आप है अब हैी एक लड़का था उसने तो discuss कि कमांट समाली थी एक दिन के लिए तो ऐसे कारणा में होते रहते हैं इंडिया में, ऐसी बात नहीं है, तो चलिए चलते हैं question पर, भारत की अस्तल सिमा पर प्रोसी देश, कौन-कौन से हैं इसका याद करने का सांधा trick क्या है, बचपन में MBA किया, बचपन में MBA किया, तो बा मतलब क्या हो गया बांगला देश, पा मतलब क्या हो गया चीन, पा मतलब क्या हो गया पाकिस्तान, ना मतलब क्या हो गया नैपाल, उसके बाद मा मतलब क्या हो गया मैमार, बी मतलब क्या हो गया भूटान, ए मतलब क्या हो गया अफगानिस्तान, अब आपको मैं दूरी बताने वाला हूँ, देखे भारत और बं अंगला देश की अस्तल सीमा की दूरी है भारत और चीन की अस्तल सीमा की दूरी कितनी है 3917 किलो मीटर भारत और पागिस्तान की दूरी कितनी है 3310 किलो मीटर भारत और नेपाल की अस्तल सीमा की दूरी कितनी है 1752 किलो मीटर मयामार और भारत की अस्तल सीमा की दूरी कितनी है 1458 भारत और भूटान की अस्तल सीमा की दूरी कितनी है पांच जार चारी 587 किलो मीटर अफगानिस्तान और भारत की अस्तल सीमा की दूरी कितनी है 80 किलो मीटर दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसको लाइक कीजिए अगर आप चाहते हैं अगर आप और वीडियो देखना चाहते हैं ऐसी ट्रिकों के माध्यम से जो अच्छे अच्छे देशों के नाम कौन से राज में क्या पाया जाता है उनको याद करने का भी से ट्रिक तो अगर आप ये सब वीडियो देखना चाहते हैं और हमारे वीडिय के माध्यम से अपने दोस्तों को ट्रिक के माध्यम से आसानी से पढ़ने में सहाथा करना चाहते हैं तो आपने दोस्तों के वीडियो शेयर कीजिए कि धन्य बाद